हे दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद करती हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। तो जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, मेरे पास है ये पत्ता गोभी और कॉर्न। मैंने इसे कट कर लिया था धो धा के, उसके बाद इसको मैंने बॉईल कर लिया था ताकि इसके सारी जो गंदगी है वो निकल जाए। उसके बाद हमने इसे एक छानने वाली होती है ना सब्जी, उसमें छान के अलग कर दिया था ठंडा होने के लिए। फिर मैंने यहाँ पर लिया था लोहे की कढ़ाई। लोहे की कढ़ाई में मैक्सिमम मैं खाना आजकल बना रही हूँ। तो जैसे ही वो गर्म हो जाए ना, मैंने उसमें डाल दिया सरसों का तेल और उसके बाद उसमें तड़का लगा दिया सरसों के दाने का। जैसे ही सरसों के दाने चटकने लगे, उसमें डाल दिया मैंने लहसुन। लहसुन के बाद उसमें मैंने ऐड कर दिया प्याज। प्याज जैसे ही हल्का सा ब्राउन हुआ तो मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया टमाटर। देखिए टमाटर आप अपने हिसाब से, सारी चीज़ें आप अपने हिसाब से बढ़ा घटा सकते हैं दोस्तों। तो मैंने यहाँ पर फिर डाले मसाले जो कि बिल्कुल बेसिक थे। इसमें से एक आध मसाला आप स्किप भी कर सकते हैं दोस्तों, जैसे कि नमक, हल्दी, धनिया, मिर्च, थोड़ा सा गरम मसाला और साथ में थोड़ा सा जीरा पाउडर। ठीक है, दो मसाले मैंने यहाँ एक्स्ट्रा डाले हैं, जैसे कि जीरा पाउडर, क्योंकि मैंने यहाँ जीरे का तड़का नहीं लगाया था, इसलिए मैंने यहाँ पर जीरे का पाउडर यूज़ करा है दोस्तों। तो दोस्तों चैनल पर नए हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, काफ़ी अच्छा लगता है, मोटिवेशन मिलती है, आगे अच्छी अच्छी रेसिपीज़ दिमाग में आती हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर ना एक टमाटर का इस्तेमाल करा था, आप यहाँ टमाटर की क्वांटिटी बढ़ा घटा सकते हैं, जैसे कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही बोला। तो टमाटर थोड़ा सा हार्ड मुझे लग रहा था, इसलिए मैंने उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करा ताकि टमाटर सॉफ्ट हो जाएँ और मसाले भी अच्छे से पक जाएँ। जैसे ही ऑयल छोड़ने लगा सारे मसाले और तो हमने यहाँ पर ऐड कर दिया जो हमने पत्ता गोभी और इन कॉर्न को, ठीक है, धो के रखा था ना, उन्हें हमने फटाफट से इसमें ऐड कर दिया। दोस्तों ये सब्ज़ी थोड़ी सी मुझे अच्छी लगी, वरना पत्ता गोभी अगर मैं आलू के साथ बनाती हूँ ना, मुझे इतनी टेस्टी नहीं लगती जितनी मुझे कॉर्न के साथ अच्छी लग रही थी। बीच बीच में जो क्रिस्पी उसमें टेस्ट आ रहा था ना, मतलब इसका कॉर्न का काफ़ी अलग था। और cabbage की सब्ज़ी तो आपको पता ही है टेस्टी होती ही है, लेकिन प्लेन खाओ ना तो काफ़ी रूखी रूखी सूखी सूखी सी लगती है। तो ये थोड़ा सा ट्विस्ट आप कर सकते हैं अगर घर में आपके पास पड़े हैं फ्रोजन कॉर्न पड़े हैं या फिर वो जो नॉर्मल कॉर्न आते हैं, वो इन सब चीज़ों को ना आप इनमें ऐड कर दोगे ना तो भाई कुछ तो अलग बन के आएगा और काफ़ी अलग टेस्ट लगेगा आपको खाने में। ठीक है, तो हमने यहाँ पर इसको मिक्स कर दिया है अच्छे से और उसके बाद ना हम क्या करेंगे, इसको कवर कर देंगे। और कवर करने में अगर आपको ना पानी की ज़रूरत लगती है, आप इसमें हल्का फुल्का आधे गिलास से कम पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। बीच बीच में आप इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालिए, ज़्यादा नहीं, ठीक है, नहीं तो फिर वो अजीब सा हो जाएगा। थोड़ा थोड़ा पानी लगे कि हाँ जलने वाली कंडीशन आने वाली है, तो उसमें आप पानी का इस्तेमाल करके पाँच पाँच मिनट में आप इसे चलाते रहिए और फ्लेम को रखिए कम। तो भाई हमारी मुश्किल से दस मिनट के अंदर ना ये सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। ठीक है, मैंने यहाँ पर दो से तीन बार इसको पलटा था बस। और लीजिए हमारी पत्ता गोभी और इस कॉर्न की रेसिपी बिल्कुल तैयार है। और लास्ट में मैंने इसे गार्निश कर दिया था हरे धनिए के साथ। ठीक है, इंजॉय करिए इसको पराठे के साथ, चावल के साथ, किसी भी चीज़ के साथ। ये काफ़ी अच्छी लगी मुझे सब्ज़ी, इसीलिए मैंने सोचा कि चलो आप लोगों के साथ ये वाली वीडियो शेयर करना तो बनता है दोस्तों। तो भाई चैनल पर नए हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इसी तरीके से आगे मैं कुछ और रेसिपीज़ बनाती रहूँगी।